नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएं मनोकामनाएं पूरी हों। दोस्तों आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूंगा और यहाँ देख सकते हैं कि फिंगर की लेंथ आपके palm के कंपैरिजन में शॉर्ट है और आपका जो palm है वो रेक्टेंगुलर शेप में ज़्यादा क्रिएट हो रहा है। इसे कहते हैं फायर एलिमेंट हैंड, जो basically impatient, impulsive and emotional type के नेचर को ज़्यादा क्रिएट करता है। इस कंडीशन में हमेशा अपने काम में परिवर्तन करते रहना, बहुत जल्दी किसी भी काम से ऊब जाना, वैरायटी हमेशा अपने काम में रखना, किसी भी प्रकार के रिस्ट्रिक्शंस अपने लाइफ में एक्सेप्ट ना करना, ओपन माइंडेड टाइप का नेचर पर्सनैलिटी होना, ये सब बेसिक नेचर में होता है। एज अ लीडरशिप या एज अ business बहुत ज़्यादा ग्रोथ होने के चांसेस इस कंडीशन में लाइफ में होते हैं। शॉर्ट फिंगर होने के कारण इमीडिएट अपने थॉट्स पर काम करना, इमीडिएट एक्शन लेना, ये बेसिक नेचर में देखने को मिलता है। और जब भी फर्स्ट फिंगर थोड़ा बहुत भी इंडिपेंडेंटली बिहेव करे सारे फिंगर के कंपेरिजन में, तो ये independence of circumstances and thought process को इंडिकेट करता है। इस कंडीशन में अपने खुद के बनाए गए rules, regulation and thinking process के अकॉर्डिंगली ही काम करना पसंद करते हैं और नॉलेजेबल पर्सनैलिटी ये ज़्यादा क्रिएट करता है। तो तमाम तरह का नॉलेज और कहीं से भी मिला हुआ नॉलेज बहुत ईजिली ले लेने वाले रहेंगे, इसलिए हर क्षेत्र के विषय में पर्याप्त ज्ञान ऐसे जातकों के पास होता है। मोस्ट प्रोबेबली ऐसे जातक बहुत अच्छे लीडर, एडवाइज़र या हाथ के नीचे काम करने वाले लोगों की संख्या लाइफ में ज़्यादा होती है। लिटिल फिंगर यहाँ पर शॉर्ट होने के कारण स्टेज फियर रहने वाला है और स्ट्रेंजर या अपोजिट जेंडर से बातचीत करते समय थोड़ी सी हिचकिचाहट या शर्मीलापन भी देखने को मिलेगा। एक समय पर एक से ज़्यादा काम करने का आदत बिल्कुल भी ना हो, इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि हर काम में फिर परफेक्शन या स्टेबिलिटी फिर मेंटेन नहीं हो पाएगा। और इसके अलावा money मैनेजमेंट भी हल्का सा वीक रहेगा, इसलिए पैसे संबंधी विषय का ज्ञान बहुत अच्छे से देना या मैनेजमेंट के ऊपर अधिक काम करने की यहाँ पर आवश्यकता है। इसके अलावा देखेंगे तो थर्ड एंड फर्स्ट फिंगर की लेंथ में थर्ड फिंगर की लेंथ थोड़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो ये रिस्क टेकर बनाता है। तो कोई नया काम शुरू करने से पीछे नहीं हटते हैं और क्रिएटिविटी, आर्टिस्टिक क्वालिटी इनके हथेली में ज़्यादा है, क्योंकि यहाँ पर भी देखेंगे तो यहाँ पर आपको गर्डल ऑफ वीनस का ये साइन दिखेगा। गर्डल ऑफ वीनस एक ऐसा चिन्ह होता है जिसमें व्यक्ति एक्सट्रीम लेवल का क्रिएटिव एंड आर्टिस्ट होता हुआ देखने को मिलता है। इसलिए लगातार काम के रिगार्डिंग फ्लक्चुएशंस करते हुए पाए जाते हैं, क्योंकि एक जगह टिक करके काम करने की आदत इस कंडीशन में बनती ही नहीं है। लगातार परिवर्तन करने के अंतर्गत रुक रुक करके काम करना या टेम्परेरी बेस्ड वर्क करने की जो टेंडेंसी वो ज़्यादा देखने को मिलता है। इसीलिए हल्का सा मूड स्विंग्स भी होता है अगर मन के अकॉर्डिंगली काम ना हो या क्रिएटिविटी आर्टिस्टिक वर्क ना हो। इसके अलावा फिंगर के ऊपर सीधी खड़ी रेखाएं फ्रेंडली नेचर दे रही है, लेकिन आड़ी रेखाएं थोड़ा बहुत रिश्तों में तनाव भी देती हुई दिखाई देती है, क्योंकि जब व्यक्ति एग्रेसिव ज़्यादा होते हैं या फिर छोटी-छोटी बातों पर बुरा जल्दी मानते हैं या थोड़े से सेंसिटिव पर्सनैलिटी के हो जाते हैं, जिसमें केयर तो सामने वाले से चाहते हैं लेकिन दिखाते नहीं हैं, तब ऐसी आड़ी रेखाएं ज़्यादा क्रिएट होने लगती हैं।
इसके अलावा फिंगर के जो नोट्स है फिलहाल डेवलप नहीं है, तो इस कंडीशन में थोड़ा क्लियरिटी जो है एक प्रकार से अपने बात में या निर्णयों में नहीं हो पाता है। किसी न किसी व्यक्ति विशेष के गाइडेंस एंड सपोर्ट की आवश्यकता पड़ती है और ये सारी रेखाएं भी फॉर्म हो ही रही हैं, इसलिए इनका पूरा का पूरा जो प्रेडिक्शन है हंड्रेड परसेंट नहीं आएगा, यानी रिजल्ट हंड्रेड परसेंट नहीं है। फेलेंजेस की स्थिति और इंटरनल मार्क्स की स्थिति फिलहाल विकसित ठीक है, तो शारीरिक गठन स्थिति कुल मिलाकर के ठीक दिखाई दे रही है। यहाँ पर एक आइलैंड का फॉर्मेशन और दूसरा एक आइलैंड यहाँ देखने को मिलेगा। आइलैंड के फॉर्मेशन जब ऐसे होते हैं तो हेल्थ या मेंटल हेल्थ के लिए ठीक नहीं माना जाता है, इसीलिए इस कंडीशन में एक चीज़ का ध्यान डेफिनेटली रखना चाहिए, क्योंकि सैटर्न की आड़ी रेखा है तो फिजिकल एक्टिव जो है ज़्यादा आप जैसे जातकों को होना चाहिए। फिजिकल एक्टिविटी में ज़्यादा इन्वॉल्व होने का तात्पर्य खेल कूद और डे रूटीन लाइफ को बहुत स्ट्रांगली मेंटेन करना चाहिए। हेल्थ कॉन्शियस होने के साथ साथ एक्सरसाइज, योगा, प्राणायाम जैसी और जॉगिंग जैसी चीज़ों में ज़्यादा इन्वॉल्व होना चाहिए, क्योंकि उसमें फ्रेश एयर एक तो अंदर जाता है और मंगल और शनि दोनों ही स्ट्रॉन्ग होते हैं, तो किसी भी प्रकार का अवसाद, अपवाद या मानसिक तनाव की स्थिति या स्ट्रेस ये सब कुछ भी नहीं होता। मूड स्विंग्स भी इवन कंट्रोल होता है। थंब का जो साइज़ है वो यहाँ पर आपका सशक्त मजबूत है, तो ये व्यक्ति को बहुत ज़्यादा हठी व ज़िद्दी किस्म का बनाता है। एक बार जो ठाना किसी भी तरह से उसको करके दिखाना है, टस से मस अपने लिए गए निर, जो निर्णय है उससे नहीं होते हैं, और हिम्मत भी ये ज़्यादा दर्शाता है और अपने बात पर अड़िग रहने के साथ साथ किसी भी तरह से अपनी इच्छा मनोकामना को पूर्ण करने की योगों को निर्मित करता है। वैसे देखा जाए तो थंब लॉन्ग होने के कारण सीखने, समझने और बातों को याद रखने की सक्षमता बहुत बढ़िया होती है। अच्छा नॉलेजेबल पर्सनैलिटी यहाँ पर यह क्रिएट करता है। और यह का चिन्ह है वैसे आपकी हथेली में जो अच्छा खासा घर परिवार का सुख दे देने वाला रहेगा, और जीवन में अगर मेडिटेशन अच्छे से मेंटेन रहा तो internal peace, happiness, sixth sense, intuition, ये सारी चीज़ें भी इवन बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाने वाली रहेगी। यहाँ पर अभी बात करें जुपिटर माउंट के रिगार्डिंग, तो जुपिटर माउंट पहली बात तो एक्टिव बहुत सही है, तो जुपिटर माउंट जब भी डेवलप ठीक होता है तो सांसारिक पारिवारिक सुख बहुत अच्छा मिल पाता है। अच्छे फैमिली में आने का योग निर्मित होता है या बचपन से ही फैमिली का सपोर्ट एक्सट्रीम लेवल का होता है। इसलिए किसी भी प्रकार के प्रोस्पेक्ट या फिर प्रॉपर्टीज़ और सुख सुविधा में कोई भी कमी यहाँ पर दिखाई नहीं दे रही है। जो आड़ी रेखाएं हैं ये भी स्पिरिचुअल कनेक्शंस अच्छा देगा, धार्मिक बनाएगा। रूढ़िवादी किस्म की पद्धति को अपनाने वाले अथवा संस्कारी यहाँ पर आप दिखाई दे रहे हैं। तो जब गुरु की स्थिति ठीक होती है तो कुल मिलाकर के wealthy personality and prosperous life style ये दे देने वाला होता है। सैटर्न माउंट जब भी दबता है तो थोड़ा सा ये आलस्य या टाल मटोल की आदत दे देने वाला, और यहाँ पर जो आड़ी रेखा है ये मूड स्विंग्स या मूड के अकॉर्डिंगली अधिकतर काम करने की योगों को निर्मित करता है। ऐसे ज़्यादा थोड़ा ज़्यादा सेंसिटिव होते हुए दिखाई देते हैं, कौन सी बात बुरी लग जाए कौन सी बात अच्छी लग जाए कोई व्यक्ति जज, जज नहीं कर सकता है, इवन ये भी नहीं। तो जो मंगल और शनि के रिगार्डिंग वर्क बताया गया उसमें यही रहता है कि जितना ज़्यादा नेचर के क्लोज होते जाते हैं, जितना ज़्यादा फिजिकल एक्टिविटीज़ बढ़ती है, उतना ज़्यादा इमोशनली स्टेबल होते हुए दिखाई देते हैं।
इसके अलावा क्या होता है कि जब ऐसी रेखा हो तो मूड स्विंग का सीधा असर किस पे होता है? काम पे होता है, कर्म पे होता है। अब जैसे लक line की स्थिति देख सकते हैं कि मून से लक line स्टार्ट हुई है, जो बहुत कंफर्टेबल लाइफ स्टाइल लक को क्रिएट करता है, मदर से बहुत ज़्यादा सपोर्ट अटैचमेंट या केयर को इंडिकेट करवाता है और बाहरी दुनिया लोगों से भी बहुत प्रेम दुलार प्यार मिलता है और जन्म स्थान से दूर प्रगति होने के संपूर्ण योग निर्मित होते हैं। अब ये भाग्य रेखा तभी अपना असर अच्छा दे पाता है जब ये डायरेक्टली सैटर्न से लिंक्ड हो, परंतु यहाँ पर ये रेखा शुरू होकर के माइंड line के पहले ही रुक गई, तो यानी कोई काम शुरू तो ईजिली हो जाएगा, एंडिंग प्रॉपरली नहीं होगा, क्योंकि इंटरेस्ट या फिर जो एक प्रकार से यहाँ पर वर्क करने का जो अपीयरेंस है उसमें डेफिनेटली चेंजेस होता रहेगा, मन भटकेगा या फिर काम से ही मन ऊब जाएगा। तो उस कारण से भी कोई काम सही ढंग से पूर्ण होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। जिद ज़्यादा होने के कारण जो भी डिज़ायर एंड एम्बिशन से उसके रिगार्डिंग काम शुरू होने में डिफ़िकल्टीज बिल्कुल भी नहीं आएगा। इसलिए जो कुछ चाहेंगे जीवन में सब चीज़ मिल पाएगा, लेकिन प्रॉपर एंडिंग तब तक नहीं हो पाएगी जब तक सैटर्न पर ऐसी आड़ी रेखा मौजूद हो। दूसरी बात सूर्य के विषय में मैं करें तो सूर्य पर देख सकते हैं कि यहाँ पर आपके जो रेखा है वो हृदय रेखा से निकली हुई है। ये बहुत अच्छा नाम इज्जत देती है जीवन में। जितना ज़्यादा सोचा होता है जीवन में कि इतना रिस्पेक्ट एटलीस्ट कमाना है या इतना सक्सेसफुल होना है, उससे ज़्यादा ही ऐसी सूर्य रेखा जीवन में समृद्धि प्रगति देती है। बस कंडीशन ये रहेगा कि यहाँ पर क्रॉस का साइन है, तो क्रॉस का साइन जब भी सूर्य पर होता है तो पढ़ाई लिखाई में उतना पूर्णतः मन ना लगना, रूल्स रेगुलेशन या डिसिप्लिन मेंटेन करने में डिफिकल्टीज आना, पिता या बड़ों से थोड़ा वैचारिक अनबन मतभेद की स्थिति होना और हमेशा काम में परिवर्तन करना, ये सब कॉम्बिनेशन ऐसे होता है। ध्यान रहे जितनी भी बातें बताई जा रही हैं इसका प्रॉपर हंड्रेड परसेंट इंडिकेशन नहीं आएगा, लेकिन अगर ये रेखाएं ऐसी ही रहती हैं आगे भी तो उम्र तकरीबन तेरह चौदह के आसपास से ये सारे इंडिकेशन प्योरली दिखने शुरू हो जाएंगे। लेकिन ये सारी रेखाएं अभी फॉर्म ही हो रही हैं तो इसको ईजिली चेंज किया जा सकता है कर्मों के द्वारा और थोड़े बहुत लाइफ स्टाइल को मेंटेन करने के द्वारा। तो सूर्य की जब ऐसी स्थिति होती है तो इसमें सबसे पहले तो गायत्री मंत्र का जाप शुरू करना चाहिए। ये बहुत ज़्यादा व्यक्ति को सात्विक बनाता है, बुद्धिमत्ता तीव्र करता है और नाम इज्जत से लेकर के पिता से संबंध सब चीज़ें बहुत ज़्यादा अच्छी होती चली जाती है और name fame बहुत एक्सट्रीम लेवल का मिल पाता है, सफलता बहुत एक्सट्रीम लेवल की मिलती है। जितने भी बड़े लोग एकदम से अपने लाइफ में बहुत आगे बढ़े, जिन्होंने अपने फैमिली में वह काम पहली बार किया हो, जैसे कि एग्जाम्पल में हम गोविंदा को लें तो उसके फैमिली में कोई भी एक प्रकार से फिल्म के बैकग्राउंड में नहीं था। बचपन से गायत्री मंत्र बहुत ज़्यादा वो करते आ रहे थे अपनी मदर के साथ बैठ करके, एकाएक बहुत ज़्यादा प्रगति की उन्होंने। इसके अलावा राजनीति में भी और एडमिनिस्ट्रेशन में भी और business में भी। ऐसे बहुत एग्जाम्पल्स देखने को मिले हैं जिसमें गायत्री मंत्र का जाप करने से एक्सट्रीम लेवल की सक्सेस, name fame और business टाइकून ऐसे जातक बनते हुए पाए गए हैं। तो यहाँ सूर्य का जो एनर्जी है वो इकट्ठा होते रहता है जब हम ये करते हैं, और जो भी हथेली के द्वारा या कुंडली के द्वारा हमको कुछ भी नेगेटिव पॉइंट्स नज़र आते हैं वो सब अपने असर फिर नहीं दिखा पाते हैं, क्योंकि इतनी जो एनर्जी एक्टिव हो रखी है या स्टोरेज में जा चुकी है वो कब सपोर्ट करेगी? ऐसे समय भी सपोर्ट करेगी जब स्ट्रेस या स्ट्रगल आना हो। तो यहाँ पर ये चीज़ कर सकते हैं। बहुत वेल्दी पर्सनैलिटी रहेगा। उसके पीछे एक और रीज़न ये है कि स्क्वायर एंड रेक्टेंगल के साइन जब होते हैं तो ये बचपन से भाग्य जो है बहुत मजबूत लेकर के आते हैं समृद्धि के विषय में। अच्छी खासी समृद्धि है या ज़मीन जायदाद के मालिक होते हुए पाए जाते हैं। और यहाँ जो रेखा निकल के एक जा रही है बुध पर, बुध और सूर्य के बीच में, ये बुद्धिमत्ता योग को निर्मित अच्छा करता है। तो बोलचाल की कला में माहिर होने लगना, निर्णय लेने की सक्षमता मजबूत होने लगना और पैसा या अपॉर्चुनिटीज़ लाइफ में अच्छा आना, ये सब कॉम्बिनेशन ऐसे में होता है। तो सूर्य सिर्फ एक जगह से नेगेटिव है, बाकी सारे इंडिकेशन तो इसके बढ़िया ही हैं। मरकरी माउंट पे जब भी थोड़ी बहुत आड़ी रेखा होती है तो कहीं ना कहीं थोड़े कटु वचन निकलवाती है। फिलहाल इसका कोई इंडिकेशन देना ठीक नहीं रहेगा क्योंकि ये माउंट अभी डेवलप्ड ही हो रहा है। हृदय रेखा से जब भी रेखा ऊपर की तरफ जाती है, स्पाउस या पार्टनर के प्रति डेडिकेशन स्ट्रांग होता है। और जब भी हृदय रेखा से रेखा नीचे की तरफ आती है तो बहुत जल्दी इमोशनल हर्ट होते हैं या बातों को दिल पे ज़्यादा जल्दी लेते हैं, या जब दूसरों से उम्मीदें ज़्यादा होती हैं, जब वो टूटती तो भी ऐसी रेखाएं डेवलप्ड होती है। इसलिए बचपन से ही कहीं ना कहीं बहुत मजबूत जो, जो है भावनात्मक रूप से होने की सख्त आवश्यकता है। यहाँ जो हृदय रेखा है वो जुपिटर से कंजंक्ट है और यहाँ पर भी ऊपर की तरफ जुपिटर पे ही गया ये, तो इस कंडीशन में ये वर्कोहॉलिक नेचर देगा। खाली बैठना पसंद नहीं होगा, कुछ ना कुछ वर्क करना, अपने आप को इंगेज रखना और आगे चल कर के आशावादी और डेडिकेशन काम के प्रति बहुत स्ट्रांग होना, practical logical type of nature personality रहना, इमोशनल रहेगा लेकिन अपने इमोशंस को ज़्यादा शो नहीं करेंगे आगे चल के। माइंड एंड लाइफ line में ऐसे आइलैंड जब भी बनते हैं तो ये लाइफ को एक प्रकार से स्टक करते हैं, यानी रोकते हैं, यानी ज़्यादा ग्रोथ या ज़्यादा मन लायक काम नहीं होता है। इसलिए इसका जो सजेशन या रेमेडी सजेस्ट किया गया अभी से उसको अगर फॉलो किया जाए, क्योंकि ये प्रॉब्लम आएगा सैटर्न के द्वारा, क्योंकि शनि के नीचे ही आइलैंड बन रहा है, तो शनि का यहाँ पर काम किया गया तो ये सब कोई भी इशू मोस्ट प्रोबेबली नहीं आएगा, या गायत्री मंत्र का भी जाप करने से ये इशू फिर नहीं आएगा। माइंड line बेहद लॉन्ग है तो सीखने समझने बातों को याद रखने की सक्ष-, जो सक्षमता है वो बहुत मजबूत रहने वाली है। इसके अलावा लॉन्ग हार्ड डीप स्टडीज़ रहेगी। किसी भी प्रकार की स्टडीज़ या लॉन्ग स्टडीज़ बहुत ज़्यादा ग्रोथ दिखाई दे यहाँ दे रहा है। बहुत नॉलेजेबल पर्सनैलिटी और बुद्धिमत्ता बहुत तीव्र या मजबूत यहाँ पर रहेगी। इसलिए तमाम तरह की विपरीत परिस्थिति माहौल लोगों को या कष्टों को बहुत सरलता से हैंडल टेकल कर पाएंगे और लाइफ में जो जो चैलेंजेस आए उसको ईजिली एक्सेप्ट कर आगे भी बढ़ेंगे।
कंफर्ट जोन में बिल्कुल नहीं रहना चाहिए ऐसे माइंड line वालों को। बहुत ज़्यादा मेंटल लोड प्रेशर बहुत ईजिली हैंडल करने की कैपेसिटी को ये इंडिकेट करता है। तो विवेकवान, बुद्धिमान और ज्ञानवान इस प्रकार की मस्तिष्क रेखा दर्शाती है, बनाती है। और जो भी रेखाएं ऊपर नीचे जा रही हैं ये सब बायफोर्क के साइंस होते हैं और बायफोर्क उन्हीं के हाथ में होता है जो मल्टीटास्किंग होते हैं, जिनको अनेकों काम एक समय पर करने की आदत हो जाती है या फिर स्किलफुल पर्सनैलिटी को ये क्रिएट करता है। ऊपर की तरफ जाने वाली रेखा पैसा बनाती है, यानी ऐसा जातक पैसा बहुत अच्छे तरीके से बना पाने में, इकट्ठा कर पाने में सक्षम होते हैं। नीचे की तरफ जाने वाली रेखा थोड़ा डीप थिंकर व क्रिएटिविटी में लेकर के जाती है। लाइफ line के ऊपर बेसिकली कोई बहुत मेजरली दिक्कत नहीं है। अच्छी बात यह है कि लाइफ line के फॉर्मेशन में इस प्रकार का चेंजेस होना सीधे लग्जरीज कंफर्ट को बढ़ाता है और ये समय आपके जीवन का रहेगा सेवनटीन एंड एटीन। इस पीरियड से बहुत ज़्यादा लाइवलीहुड में पॉजिटिव चेंजेस आएगा। लाइफ line से कुछ रेखाएं बाहर की तरफ भी जा रही हैं तो फॉरेन ट्रैवलिंग के चांसेस, स्टडीज़ के चांसेस भी स्ट्रांग हैं। और जो सपोर्टिव line है वो भी बहुत ज़्यादा एक्टिव है। तो मंगल की ये रेखा प्रॉपर्टी से लेकर के, अ, हेल्थ सारी चीज़ें बहुत सही ढंग से देती है और सपोर्ट सिस्टम भी बहुत अच्छा लाइफ में मेंटेन रहता है। बहुत सारी प्रोग्रेस line इंडिपेंडेंटली निकल रही है माइंड line से, लाइफ line से, तो खुद के एफर्ट से भी बहुत ज़्यादा आगे बढ़ेंगे और मन के मुताबिक किए गए काम से लाभ तब मिलेगा जब वो कंसिस्टेंट वर्क रहे। इसके अलावा इंटरनल मार्स और आउटर मार्स दोनों की स्थिति सामान्य है, बहुत ज़्यादा विकसित या बहुत ज़्यादा कम नहीं है, इसलिए इसके रिगार्डिंग कोई नेगेटिविटी नहीं है। शुक्र की स्थिति बिल्कुल ठीक है, जैसा शुक्र को होना चाहिए, थोड़ा गुलाबी थोड़ा फूला वैसा जब होता है तो ऐसे ज़्यादा ऐसे बच्चे जो हैं, ऐसे जातक जो हैं बहुत ज़्यादा अपने जीवन में सुख सुविधा अर्जित तो करते भी हैं, साथ ही साथ उम्र से कम दिखते हैं, चमक या रौनक चेहरे की बहुत अच्छी देखने को मिलती है। और प्लेजर जितने भी लाइफ के रहेंगे या डिज़ायर रहेंगे वो सब फुलफिल इससे शुक्र के अतिरिक्त होता है, कंप्लीट होता है। केतु के ऊपर बायफोर्क यात्रा को शौकीन या मल्टीपल ट्रैवलिंग्स को भी इंडिकेट करता है। और चंद्र की जो स्थिति है वो विकसित ठीक है। वैसे चंद्र पर जब इस प्रकार की रेखा हो तो मन हमेशा एक से ज़्यादा कामों में एक साथ ही लगा रहता है। money ट्रायंगल का फॉर्मेशन धीरे धीरे कंप्लीट हो जाएगा, उसके रिगार्डिंग बिल्कुल बेफिक्र रहिए, पैसा अच्छा आएगा, रुकेगा, बचेगा भी। और माइंड line से बहुत सारी प्रोग्रेस line अपर पोजीशन में निकलती हुई दिखाई दे रही है, तो खुद के द्वारा जो जो इनिशिएटिव लेंगे या प्रोकॉन्स एनालिसिस करके काम करेंगे उससे भी लाभ अच्छा मिलेगा। रिलेशनशिप में फेलुअर या स्ट्रेसेस आने के चांसेस हैं, otherwise prosperity, property, wealth and livelihood, ये चारों चीज़ें बहुत ज़्यादा सही रहने वाली है और, और इवन और अच्छे दिन प्रतिदिन होते जाएगी। लेफ्ट हैंड में भी देख सकते हैं कि यहाँ पर भी आपके माइंड line में एट द एंड बायफोर्क है, तो इस कंडीशन में जो इंटेलिजेंस या नॉलेज है वो ठीक होता है। मून लक line की अवेलेबिलिटी है, बहुत सारी प्रोग्रेस line लाइफ line से भी निकली हुई है, तो एम्बिशियस नेचर एंड अप्रोच रहेगा, हाई थिंकिंग अप्रोच रहेगा, कॉन्फिडेंस लेवल इस कंडीशन में ठीक होता है। और सैटर्न और सन का रेमेडी डेफिनेटली करें ताकि मूड स्विंग से लेकर के जो लैक ऑफ इंटरेस्ट है वो कभी भी लाइफ में बहुत ज़्यादा स्ट्रगल स्ट्रेस क्रिएट ना कर सके। बाकी ओवरऑल लाइफ स्टाइल बहुत ज़्यादा बेस्ट रहने वाली है।
और तमाम तरह के सुख सुविधा युक्त और प्रगति युक्त जीवन शैली आपकी निश्चित रूप से रहेगी। यह थी सबसे महत्वपूर्ण बात है आपके हाथ के रिगार्डिंग। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।